विधानसभा चुनाव की समय सीमा पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अक्षरश लागू किया जाएगा, बोले एलजी। कश्मीर में तापमान में और गिरावट आएगी, मौसम विभाग का कहना। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा और उनके विधायकों ने मोदी मोदी के नारों के बीच पद की ली शपथ और एससी ने मस्जिद समिति के अनुरोध को खारिज कर दिया। मथुरा मस्जिद परिसर के सर्वेक्षण का रास्ता हुआ साफ। नमस्कार, आप देख रहे हैं द Right News और मैं हूं HimaganiMoza और मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं देश प्रदेश की हर छोटी मोटी अपडेट के साथ। सबसे पहले तो बात करते हैं प्रदेश की खबर की। तो उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने आज कहा कि 30 सितंबर 2024 से पहले जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव कराने पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अक्षरश लागू किया जाएगा और घोषणा की कि पहाड़ियों को बहुत जल्द आरक्षण मिलेगा। उन्होंने कहा कि घाटी में विदेशी पर्यटकों के आगमन में 350% की वृद्धि हुई है और इस वर्ष घरेलू पर्यटकों की संख्या 2 करोड़ से अधिक हो गई है, जिससे केंद्र शासित प्रदेश में पर्यटन क्षेत्र से जुड़े सभी लोगों को लाभ हुआ है। उन्होंने आगे कहा कि 5 अगस्त 2019 को गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में घोषणा की थी कि जम्मू कश्मीर के लिए परिसीमन आयोजन का गठन किया जाएगा, जिसके बाद उचित स्तर पर चुनाव और राज्य का दर्जा बहाल किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने भी राष्ट्र को संबोधित किया था और इसी तरह का बयान दिया था। निर्वाचन क्षेत्र के परिसीमन और मतदाता सूचियों के पुनरीक्षण के बाद चुनाव आयोग ने कहा कि ये प्रक्रिया शुरू हो गई है। सॉलिसिटर जनरल ने शीर्ष अदालत में एक हल्फनामे में चुनाव और राज्य का दर्जा बहाल कराने का भी आश्वासन दिया है। सूचना के अनुसार उपराज्यपाल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश को अक्षरश लागू किया जाएगा। उन्होंने घोषणा की कि पहाड़ियों को जल्द ही आरक्षण भी मिलेगा। उल्लेखनीय है कि पहाड़ियों को एसटी का दर्जा देने का विधेयक इस साल जुलाई में संसद के मानसून सत्र में लोकसभा में पेश किया गया था और वह लंबित हो गया था। बात करें अब प्रदेश की दूसरी खबर की, रुख करें मौसम का, तो मौसम विभाग कश्मीर ने आज कहा कि आने वाले दिनों में कश्मीर में तापमान और गिर सकता है और 0 से 7 डिग्री सेल्सियस नीचे तक गिर सकता है। सूचना के अनुसार कश्मीर मौसम विभाग के निर्देशक मुख्तार अहमद ने बताया कि कश्मीर में ठंड की स्थिति बढ़ेगी और 24 दिसंबर तक जारी रहेगी। उल्लेखनीय है कि श्रीनगर में आज न्यूनतम तापमान 0 से 5.4 डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया, जो पिछली रात के 0 से 5.3 डिग्री सेल्सियस से थोड़ा कम था।
ये इस सर्दी में शहर में सबसे कम न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया है। बात करें पहलगाम की तो पहलगाम में न्यूनतम तापमान शून्य से पाँच दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया था, जबकि गुलमर्ग में न्यूनतम तापमान शून्य से पाँच डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। काजीकुंड में न्यूनतम तापमान शून्य से तीन दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस नीचे, कोकरनाग शहर में शून्य से एक दशमलव छह डिग्री नीचे दर्ज किया गया और कुपवाड़ा में तापमान शून्य से चार दशमलव दो डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। घाटी में तीव्र शीतलहर की स्थिति के कारण कई जल निकाय जाम हो गए हैं, जबकि इस क्षेत्र में जल आपूर्ति पाइप भी जाम हो गए हैं। अब बात करें देश की खबर की तो राजस्थान ने राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और उनके दो डिप्टी सीएम दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा ने शुक्रवार को, यानी कि आज, पद की शपथ ली। तीनों ने राज्यपाल कलराज मिश्रा की मौजूदगी में शपथ ली। जयपुर के ऐतिहासिक अल्बर्ट हॉल के सामने आयोजित इस भवन भव्य कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और कई केंद्रीय मंत्री और अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री मौजूद रहे। समारोह में शामिल होने वाले लोगों की भीड़ को सम, समन समायोजित करने के लिए कार्यक्रम स्थल को कड़ी सुरक्षा और बैठने की व्यवस्था के साथ सुरक्षित किया गया था। कार्यक्रम स्थल की ओर जाने वाली मुख्य सड़कों को केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं और नेताओं के चित्रों वाले पोस्टरों और बैनरों से सजाया गया था। गौरतलब है कि 25 नवंबर को हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा विजयी रही। उनमें से 199 में से एक 115 सीटें जीती, जबकि कांग्रेस ने उनहत्तर सीटें हासिल की। वहीं बात करें आज की अंतिम खबर का तो सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को मथुरा में शाही ईदगाह मस्जिद परिसर का सर्वेक्षण करने के लिए कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करने के इलाहाबाद उच्च न्यायालय के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है, जिसका दावा कुछ हिंदू समारोह द्वारा भगवान कृष्ण के जन्म स्थान के रूप में किया जाता है। ईदगाह मस्जिद समिति ने उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ उच्चतम न्यायालय का रुख किया था और आरोप लगाया था कि वह अवैध और मनमाना था। मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना की अध्यक्षता वाली सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने कहा कि मामले को स्थानांतरण के खिलाफ याचिका 9 जनवरी को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध की गई है। पीठ ने कहा कि वह उस दिन मामले की सुनवाई करेगी और मस्जिद समिति ने कल के उच्च न्यायालय के आदेश को औपचारिक रूप से चुनौती नहीं दी है। पीठ ने कहा कि वह इस स्तर पर कोई अंतरिम आदेश पारित नहीं कर सकती है। ये थे आज के कुछ विशेष समाचार। कल फिर आपके सामने प्रस्तुत होंगे कल के कुछ विशेष समाचार के साथ। तब तक के लिए मुझे और मेरी वीडियो जर्नलिस्ट प्रिया भट्ट को दीजिए इजाजत। बने रहे the right news के साथ। नमस्कार।